आपको पिछली हमारी तमाम वीडियो अच्छी लगी होगी काफी शेयर्स और वो लाइक आ रहे हैं मेरे पस कमेंट्स भी आ रहे और जिसके लिए ठैंक्स मुझे यह पूछा किया था क्यूंगे मैंने यह बताया हुआ था कि मैं कैसी रेमेडी बताऊंगा जो पैर से सर तक क कोई भी वेन अगर आपकी ब्लॉकेज होगी वो आपकी इस से खुल जाएगी मतलब वो रेमेडी मैं आपको बता रहा हूँ शेयर कर रहा हूँ मैंने खुछ भी आजमाई यह और मैंने अपने रिष्टदारों में और मेरे फैमिली मेंबर्स में भी मैंने जो एज होगी उ रही जो पेर से बैक की साइड से शोल्डर फ़काओं कंदे फ़काओं तो इसको आप देखे किस तरह पहले थो यह आप देख लाएं मैंने एक गिर्म मैंने एक गिराम ौचनी ली यह दस गिराम काले मिर्श 10 गिराम अलसी के फूल अलसी ले ले, दस गिराम खड़ी शकर, अब ये खड़ी शकर को इंग्लिश में क्या कहता है, इस्टेंडिक शूगर, I don't know, लेकिन मिस्री या खड़ी शकर जिसको कहते है, दस गिराम अक्रोट और दस गिराम तेस पाथ, अब हमने इसको अच्छे से ग्रैंट कर लेना है, मि इसको बनेंगे, मैं आपको बना के दिखाता हूँ, इसके दस हिस्से करने है, दस हिस्से करने के बाद, इक्वल पार्ट में, रोज आना सुबा हमने खाना है, ये कम अजकम एक साल में या छे महीने में आप एक मत्वा ये करें, आपका दर्ड का भाग जाएगा, आप खु और ये बहुत अच्छी रेमेडी है, आप इसको आजमाये, ट्राइ करें, क्योंकि मैं खुद कोई भी जार में रेमेडी आपके साथ शेयर करता हूँ, सबसे पहले मैं अपने पे या अपनी फैमिली पे इस पे ट्राइ करता हूँ, चेक करता हूँ कि आया इसके रिजल्ट मुझे इसके रिजल्ट बहुत अच्छे मिलेते हैं, तो मैं आपके साथ शेयर करना हूँ, अब हम मिक्सिंग जार में ये तमाम तीजे डालें, ये एक गिराम है, ये ज्याद लखेगा, ये दस गिराम नहीं लेनी दार चीनी, ता जिसको कहते हैं, ये हमने सिर्फ एक गिर अब कोषए गिरो में दाल रहें, 10 गह इसमें ये अलसी जालना है, ये ये इससे आपके अच्छी के करना है, और हम आप ये शेयर कुछ shark के वह मेरा जूसर March कर देगा, ये टोड़ देगा के अव कालया है, मैं आपके अल्याजिक में प्लास्तिकु धूट करिगाया है, प कूटने के बाद अब हम इसमें ये डाल लेगे, ये खड़ी शकर मैंने 10 ग्राम ली थी, अब ये ग्रेंट हो चुका है, अब हम इसके या निकालेगे, अब आप देख रहे हैं कि हमने इसका पूरा पाउडर बना दिया, सफूफ कर दिया, जितना बैतर से बैतर हो सकते हैं, इसको ग्रेंट कर सकते हैं, अब इसके एक्वल 10 हिस्से कर देने, 10 पार्ट कर लेने, 10 पार्ट अलग-अलग ऐसे चुटी-चुटी पूरिया बना के, अब आप देख रहे हैं कि हमने 10 हिस्से किये हैं, आप कोशिश करें कि ये सेंटू सेंब बने, सबके एक्वल डिवाइड़ो, मेरे इसमें बहुत फरकार है, आप इसका वजन भी कर सकते हैं, या अपने अन्दाजे के हिसाब से 10 हिस्से बनाने, आप ने इसके एक पैकेट बना लेकर जो भी कुछ करके, इसके एक पैकेट लेके, इसकी 10 पैकेट है बना ले, रोज आना सुबा निहार हूँ, आपने ये खाना है, पानी लेना है, और उसके बाद नाच्टा करें, ठीक है, बेशक जिन्दगी और मौत अल्ला के हाथ में ह जहां है तो सब कुछ है तो लेहाजा आपको यह रेमेडी पसंद आएगी क्योंकि यह बहतरीन एक ऐसी रेमेडी यह जिससे आपका शैटी का खास तोर पर शैटी का जो बेक बैक पैन या अरकुन निसा कहलाता है उससे आपको रिलीफ मिलेगा और वो जंजट या वो मसला ख में रख ले और रोजाना सुबा दस दिन के लिए दस दिन से ज्यादा नहीं करें लेकिन दस दिन के लिए आप अपने हिसाब से इसका अंदाजा लगा लेकि कि आपने रोजाना कितना यह लेना है कि यह दस दिन में खतम हो जा है अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, थैंक यू, अल्ला हाफिस, टाटा बाई बाई